नमस्ते, मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज हम कुछ exercises करेंगे जो की हम chair पे बैठे बैठे करेंगे बहुत ही आसानी से ये हम TV देखते देखते भी कर सकते हैं बस एक chair ले लिजे और TV के सामने बैठ जाएए आपको ये करने के बाद बहुत ही अच्छा और बहुत ही relaxed महसूस होगा शुरू करते हैं सबसे पहला है हात साइड में लेना, फिर उपर करना, फिर साइड में लाना, और फिर नीचे करना ये हम 10 बार करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं हाथ साइड में, फिर उपर, फिर साइड में, फिर नीचे, ये हुआ एक फिर से वही दोर आएंगे नौ बार ये हुआ दो साइड में, उपर, साइड में, फिर नीचे, ये हुआ तीन आपको अगर और धीरे करना है, आप और धीरे कर सकते हैं ये हो गया चार हाथ साइड में, फिर उपर, फिर साइड में, फिर नीचे ये हुआ पाँच, बस और पाँच हाथ साइड, फिर उपर, फिर साइड में, फिर नीचे छे, हाथ साइड को, फिर उपर, फिर साइड में, फिर नीचे हो गया साथ, बस तीन बार और हाथ साइड में, उपर, साइड को, फिर नीचे हो गया आठ, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप हो गया नौ, बस ये आखरी है, हाथ साइड, उपर, साइड और नीचे और ये हो गया दस, हमारा पहला एक्सरसाइज हो गया चलिए हमारा दूसरा एक्सरसाइज शुरू करते हैं हाथ सीधे करना और मोडना बहुत ही आसान है, हम पांच बार करेंगे दोनों हाथों में पांच पांच बार शुरू करते हैं हाथ मोड़िये, फिर सीधा कीजे, ये हुआ एक फिर मोड़िये, फिर सीधा कीजे, ये हुआ दो फिर से वही दोहर आएंगे, मोडना, फिर सीधा करना हो गया तीन ये हुआ चार और ये हो गया पांच अब हम दूसरे हाथ में वही सेम चीज़ करेंगे मोडना और सीधा करना पांच बार चलिए शुरू करते हैं हाथ मोड़िये और सीधा कीजे ये हुआ एक फिर मोडना, फिर सीधा करना ये हो गया दो आप और धीरे कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि आप मेरे स्पीड से चले आप अपने हिसाब से करें और ये हो गया पांच और दूसरा भी खतम अगला एक्सेसाइस शुरू करते हैं हाथ को उपर लेना और नीचे रखना उपर नीचे बहुत ही आसान है शुरू करते हैं हाथ उपर नीचे ये हुआ एक ये एक्सेसाइस भी हम पांच पांच बार दोनों हाथों में करेंगे हो गया तीन हो गया चार हाथ उपर और ये नीचे हो गया पांच अब हम वही चीज दूसरे हाथ पे करेंगे हाथ उपर और नीचे ये हुआ एक उपर और नीचे ये हुआ दो ये सारे एक्सेसाइस आप आराम से टीवी देखते देखते कर सकते हैं या आपको जहां भी सुविदा हो वहाँ बैट जाएं और ये एक्सेसाइस करें बहुत ही अच्छे हैं आपके लिए और ये हो गया पांच तो ये अगला एक्सेसाइस है हाथ गोल घुमाना हम राइट साइड से चालू करेंगे राइट हैंड को राइट साइड के तरफ घुमाएंगे ये हम पांच बार करेंगे शुरू करते हैं ये हुआ एक ये हुआ दो तीन चार और ये पांच अब वही चीज लेफ्ट हैंड के साइड करेंगे हाथ को एक दिशा में घुमाएंगे अगर आप राइट को कर रहे हैं तो पांच बार राइट अगर आप लेफ्ट को कर रहे हैं तो पांच बार लेफ्ट की तरफ घुमाना है ये हुआ एक ये हुआ दो आप अपने स्पीड से चलिए आपको अगर धीरे करना है तो धीरे कीजिए और ये हो गया पाँच अब यही सेम चीज हम फिर से करेंगे बस दिशा पल्टेंगे अगर आपने राइट साइड को राइट एंगल पे घुमाया था पहले तो अभी लेफ्ट की तरफ घुमाईए ठीक है शुरू करते है ये हुआ एक ये हो गया दो तीन चार और ये पाँच फिर से सेम चीज दूसरी हाथ पे दिशा बदल लिजिए जो पहले किया था उससे उल्टा ये हुआ एक ये हो गया दो तीन चार और ये पाँच ये एक्सेसाईज भी हो गया अब हम कुछ पैर की एक्सेसाईज करेंगे पैर साइड मे लेना और फिर वापस लाना साइड मे लेना और वापस लाना ये हम 10 बार करेंगे, चलिए शुरू करते हैं, पैर साइड में और वापस, फिर दूसरा पैर साइड में और फिर वापस, ये हुआ एक, ऐसा हम और 9 बार करेंगे, आप आराम से अपने हिसाब से चलें, तेजी ना करें, अगर आपको नहीं जच रहा है तेजी, आप और धीर कर सकते हैं, ये हो गया 5, और 5 बार करना है हमें, ये सब आप आराम से टीवी देखते-देखते कर सकते हैं, या कहीं आराम से बैटके कर सकते हैं, हो गया है 6, 7, पैर साइड में, फिर वापस, फिर साइड को, फिर वापस, बस हो ही गया है, और दो बार करना है हमें, ये हो गया है 9, ये आखरी है, और हो गया 10, ये भी एक्सेसाइज हो गया, तो चलिए अगला एक्सेसाइज शुरू करते हैं, पैर उपर नीचे करना, उपर और नीचे, ये हम 10 बार करेंगे, दोनों पैर में शुरू करते हैं, एक, दो, पैर को उपर उठाएं, और फिर नीचे रखें, बहुत ही आसान है, आप अपने हिसाब से करें, अपने स्पीड से जाएं, हो गया है पाँच, और पाँच बार करें, आप पैर जितना उठा सकते हैं, उतना ही उठाएं, हो गया है साथ, दो बार और, और दस, अभी वही चीज हम दूसरे पैर पर करेंगे, उठाएंगे और नीचे रखेंगे, आप से जितना हो सके आप उतना ही पैर उठाएं, और फिर नीचे रखें, आप अपनी स्पीड से जाएं, यह हुआ एक, दो, पैर उपर और फिर नीचे, आराम से करें, पांच हो गया, और पांच बार करेंगे, पैर उपर और फिर नीचे, यह हो गया आठ, एक और बार करेंगे, पैर उपर और नीचे, यह एक्सेसाइस भी हो गया, चलिए अब अगले एक्सेसाइस की तरफ बढ़ते हैं, इसमें हम पैर सीधा करेंगे और नीचे रखेंगे, पिछले वाले में हम उपर उठा रहे थे, इस बार हम सीधा करेंगे, आपसे जितना हो सके आप उतना ही करें, चलिए शुरू करते हैं, पैर सामने और नीचे, सामने और नीचे, आप अपनी स्पीड से जाएं, यह चार हो चुका है, पाँच और पाँच बार करेंगे, पैर सामने और नीचे, सामने नीचे, यह आप आराम से टीवी देखते देखते कर सकते हैं, और हम नौ कर चुके हैं, यह आखरी है, और यह दस, अब वही सेम चीज हम दूसरे पैर में करेंगे, सामने उठाएंगे और नीचे लाएंगे, चलिए शुरू करते हैं, पैर सामने और नीचे, यह दो हो चुका, पैर सामने और नीचे, आराम से करें, कोई जल्दी नहीं, पैर सामने और नीचे, सामने नीचे, यह साथ कर लिया है हमने, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप, यह हो गया आट, पैर सामने और नीचे, हो गया है नौ, पैर सामने और नीचे, हो गया है दस, यह exercise भी खत्म, चलिए अब अगले exercise की और चलते हैं, हम इसमें अपने पैर को उठाएंगे, अपने heels को जो पीछे है, उसको ऐसे उठाएंगे, आप देख सकते हैं, पीछे के हील्स को हम उपर उठाएंगे, उपर नीचे करेंगे, ठीक है, शुरू करते है, एक, दो, तीन, आराम से करें, अपने स्पीड पे जाएं, कोई जल्दी नहीं, यह हो गया है, पांच और पांच बार करेंगे, साथ हो चुका है, पैर उपर और नीचे, यह हो गया है, नौ और दस, यह एक्सिसाइज भी खतम, अब अगला एक्सिसाइज करते हैं, इसमें हम अपने सामने वाले पैर को उठाएंगे, हील्स को नीचे रखेंगे, और सिर्फ सामने वाले पोर्शन को उठाएंगे, देख सकते हैं आप, चलिए शुरू करते हैं, इस तरह से पैर को उठाएंगे, यह हो गया एक, आप से जितना हो रहा है, आप उतना ही उठाएं पैर, जल्दबाजी ना करें, यह हो गया है चार, और पांच बार करना है हमें, पैर उठाएं और नीचे रखें, यह हो गया है आठ, नौ, और दस, और यह एक्सेसाइज खतम, हमने कर लिये हैं सारे एक्सेसाइजिस, आशा करती हूँ आपको सारे एक्सेसाइजिस पसंद आए, और आप अच्छा महसूस कर रहे हैं,